विल्कम बेक टू माई चैनल आज हम आप लोगों के लिए बहुत जबरदस्त हाइवे चिकन कढ़ाई की रेसिपी लेकिया है जो बनाना बहुत आसान है बहुत कम मसालों के साथ बहुत ही टेस्टी ये चिकन कढ़ाई बनके तयार हो जाएगा और बहुत कम टाइम में बन जाने वाला ये रेसिपी है अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलिएगा ज्यादा ज्यादा लोगों में शेयर करिए अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करिए चलिए हम सुरू करते हैं ये एक किलो चिकन है बड़े बड़े टुक्रोम कट करा के साबू जीरा, साबू धनिया, चाट मसाला, लेमन जूस, कसूरी मेथी, अदरग लसन का पेष्ट, गरम मसाला पॉर्डर, नमर, हरी धनिया, अदरग, हरी मिर्ची, टमाटर अब कॉन्डेटी आपको हम कुक करते वक्त बताएंगे सबसे पहले हम साबू धनिया, दो टेबल इस्पून, वन टेबल इस्पून, जीरा को रोष्ट करेंगे अदम लो फिलेम पिसको हम रोष्ट करेंगे, इसको ज़्यादा जलने नहीं देंगे बस अच्छी सी खुसबू आने तक रोष्ट कर लेंगे, अब इसको ठंडा करके इसका पॉडर हम बना लेंगे अब हम एक कप आइल आइट करेंगे एक कप आइल अभी हम आइट कर रहे हैं, अभी हमें आधा निकाल लेना है अब इसमें हम डारे, अच्छे से पानी इसका ड्राय होना चाहिए चिकन को इस तरीके से रखके हम 10 मिनट कवर करके इसको कुक कर लेंगे 10 मिनट के बाद हम साइट चेंज करेंगे 10 मिनट हो चुके हैं, अब हम साइट चेंज कर लेंगे बहुत फटाफट से, बहुत जटपट से, बहुत ही टेस्टी ये चिकन कड़ाई बनके तयार हो जाएगा अब साइट चेंज कर लिए, अब हमें 5 मिनट हम दूसरे साइट भी कवर करके कुक कर लेना है अब हम मसाले वो जीरा साबु धनिया का पौडर है वन टीस्पून चाट मसाला, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून कसूरी मेथी इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको हम साइट में रखेंगे अब चिकन हमारा 70% कुख भी हो चुका है अच्छे से फ्राई हो चुका है अब सारे हम निकाल लेंगे अब साथ से आठ पीस हरी मिर्ची को हमने हलका से कट लगा के आइल में अट कर लेना है और कवर कर देना है इसलिए कि फ्राई होते वक्त मिर्ची फटती है अब हम फ्लेम को बन कर देंगे मिर्ची को निकाल लेंगे अब हम थोड़ा सा आइल भी निकाल लेंगे हमने आधा आइल निकाल लिया यह आइल आप किसी भी चीज में आप यूज कर सकते हैं अधरग लसन का पेस्ट एट कर देंगे एक टेबल स्पून यह चार टमाटर है मी किया हुआ चिकन आइट कर देंगे आप लोग हमें सपोर्ट करिए आप लोगों के लिए इजी टेश्टी रेसिपी लेके हम आते रहेंगे एक बार आप इस तरीके से चिकन कढ़ाई बनाएंगी सभी को बहुत पसंद आएगा बार बार बू बनाने के लिए कहेंगे बहुत जूस आइट कर देंगे ये एक टेबल इस्पून है नम्मे कटे हुए अद्रग हरी धनिया फ्राई किया हुआ हरी मिर्ची को आइट करेंगे अब कवर करके तीन से चार मिनट और हम कुक कर लेंगे तीन से चार मिनट हो चुके है अच्छी तरीके से चिकन भी कुक हो चुका है और कड़ाई बनके तयार है अब इसमें इसमोकी फ्लेवर देंगे हम हमने कोईलो को जला लिया है अब एक कटोरी फॉल पेपर कुछ भी हम रखेंगे थोड़ा सा ओयल एट कर देंगे इसको पा 5 मिनट हो चुके हैं अब आपको हम सर्फ करके देखाएंगे देखते ही तो मुह में पानी आ जाएगा इतना टेस्टी इतना इजी रेसिपी बनाना तो बनता है अब एक बार बनाईए सभी को बहुत पसंद आएगा और कैसा आपका हाईवे चिकन कड़ाई बना है हमें कमे कि अपक्या अबना है अबस वड़ाएंगे प्रिश दाएगा इतना इतना की वोड़ादी दो कि अर दिए घुटावा देखते हैं